ओ नमस्ते सभी को रादे रादे तो हो चुकी है सुवा और हम चल दियें आज मंदिर और यहाँ पर संकर भगवान का बहुत ही प्यारा मंदिर है चोला रेलवे स्टेशन के पास में इस मंदिर में पूजा अर्चना की जाती है और मनों कामना पूरण होती है तो अब हम चल द अब लोग है और देखें यहाँ पर आ चुके हैं मंदिर मंदिर में बहुत सारी भीड थी और यहाँ पर कुछ सादू संत भी बैठे हुए थे पुजारी लोग यह बहुत ही पुराना मंदिर है यहाँ पर कुछ बाबा और सादू लोग अभी आ गए हैं इस मंदिर में और सुबह सुबह हम पहुंच के मंदिर और अब हम इसके अंदर करेंगे थोड़े देर पूजा अर्चना कि शंकर भवान का मंदिर है यहां पर मैंने दीप रजुलित किया और कुछ प्रदीप मिस्राजी के उपाये भी किये जो कि आपको मेरे सौट वीडियो में आपको मेरे च मेरे बीडियो अच्छी लगे तो प्लीज पहला आइकन को दवाना ना भूलें जिससे कि आपको आग आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और मैं अपने चैनल पर अच्छी अच्छी और वीडियो लाती रहूंगी बस आप लोगों का मुझे थोड़ा स कर रही थी और यहां पर मैंने भी थोड़ी पूजा आर्शना करी अगरे अब हम गाओं में हूं तो आभी मैं आपको अपने गाओं की वीडियो ही दिखाऊंगी और ब्लॉग लेकर आऊंगी और इस मंदिर में सुवए सुवए बहुत जादे भीड रहती है यह मंदिर हमारे गाओं की विंग्दम बीच में बना हुआ है और यह भी बहुत ही प्राचीन मंदिर है यहां भी मैंने कुछ प्रदीप मिस्राजी के और थोड़े से उपाय करे तो गाइज अब मैं आपको कराऊंगी सबसे पहले चूले के दर्शन यहां पर गाओं में देखे ठंड जादा थी तो कुछ लोग यहां पर बैठे हुए थे चूले के आगा और यहां पर हमने बना हुए कड़ी से अलग होता है और देखें यहां पर हमारी कड़ी बनकर रेडियो हो गई है और यह कुछ महिला है इसके ऊपर बैठी हुए थी चूले के पास में और यह बात ते कर रही थी सास बहुए दोनों बैठ कर और फिर उसके बाद हमने चूले पर ही रोटियां बेल करें